Checked.
सो, नमस्कार दोस्तों, आज के इस अमेजिंग वीडियो में आपका तहे दिल से स्वागत है। मैं शैलेश। आज के इस वीडियो में हम लोग Windows की हर एक shortcut keys को देखने वाले हैं। जैसे कि अभी ये आपका पीसी है, आपके सामने चल रहा है, और अगर आप Windows के साथ हर एक बटन को प्रेस करते हैं तो अलग-अलग एक्शंस आपको दिखाई देगा। जैसे Windows ए प्रेस करते हैं तो अलग एक्शन, Windows बी प्रेस करते हैं तो अलग एक्शन। तो हर एक Windows की के साथ अलग-अलग एक्शंस होता है। तो वो क्या है वो देखेंगे। ये वीडियो नॉर्मल पर्सन और स्क्रीन रीडर यूज़र उनके लिए भी बेटर है, क्योंकि जो स्क्रीन रीडर यूज़र होते हैं विजुअली चैलेंज, उनके लिए आ, ये shortcut keys बहुत ही यूज़फुल है। साथ ही साथ आप नॉर्मल है तो भी आपके लिए यूज़फुल है ही, ठीक है। तो चले समय ना गंवाते हुए इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले आएगा Windows प्लस ए। जैसे आप Windows plus ए ऐसे
Quick settings window. Quick settings grouping. Nightlight toggle button not press 1.
प्रेस करते हैं तो क्विक सेटिंग, क्विक सेटिंग मतलब क्विकली आने वाली सेटिंग, जो भी सेटिंग आपको क्विकली चाहिए, जैसे कि आपका ब्लूटूथ, वाईफाई, ये सेटिंग तो हमें क्विक चाहिए क्योंकि बिना वाईफाई के हम लोग कुछ कर नहीं सकते, है ना। नाइट लाइट वगैरह, वो आंखों के लिए नाइट लाइट लगाना अच्छा होता है क्योंकि प्रोटेक्ट होता है ना वो, तो ये सारी चीज़ें। तो अगर आपको Windows ए करेंगे तो क्विक सेटिंग ये ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। उसके साथ अगर Windows बी कर देते हैं तो, तो शो हिडन आइकॉन, Windows के साथ अगर बी दबा देते हैं तो शो हिडन आइकॉन्स का ऑप्शन आएगा, जो कि नोटिफिकेशंस में आपके ऑप्शंस होते हैं।
FS top list. Show hidden icons button. Woe Mic client button 1 of 7.
नोटिफिकेशंस में जो भी आपने ऐप्स को हिडन किया है, हाइड किया है, लोग करते हैं ना हाइड, हर एक चीज़ हाइड करना लोगों को पसंद होता है, तो जो हाइड करना चाहते हैं, जैसे मैंने वो माइक को किया है, उसके बाद OBS studio को किया है, Phone
Op Studio button 2 of 7. Phone link disconnected button 3 of 7. NVDA button Bing wallpaper button 5 of 7.
और NVDA screen reader और बिंग वॉलपेपर, ये सारी चीज़ों को मैंने हाइड किया हुआ है।
Show hidden icons hide button.
मुझे लगता है कि ये इम्पोर्टेंट है और इसको हाइड करना चाहिए, तो आपकी मर्जी आप कौन सा करना चाहते हैं। नोटिफिकेशंस में हाइड होता है, लेकिन ये कोई भी देख सकता है, इतना ये प्राइवेसी की बात नहीं है, लेकिन बस एक ऊपर ऊपर देखने के लिए अच्छा है। उसके बाद आता है Windows प्लस सी, नेक्स्ट की रहेगा Windows प्लस सी।
Start taskbar.
अगर आपके पास क्रोटाना ये ऑप्शंस आ रहा है तो ऐसा समझो कि आपका Windows 10 है, ठीक है। तो Windows 10 में क्रोटाना का ऑप्शन आएगा Windows प्लस सी से, ठीक है। Windows सी दबाएंगे तो आपका क्रोटाना ऑप्शंस आ जाएगा, ठीक है।
List ops. Stop recording. Full.
हाँ, उसके बाद Windows प्लस डी, अगर स्क्रीन रीडर यूज़र है या नॉर्मल पर्सन है तो Windows D करेंगे आप तो डायरेक्टली आप डेस्कटॉप पे आते हैं। जैसे कि अभी मैं OBS पे हूँ और मैं Windows D दबा देता हूँ
List op 30. Folder view list. List top. DRPC not selected 1 of 65.
तो मैं डेस्कटॉप पे आ चुका हूँ, ठीक है। OBS से डेस्कटॉप पे डायरेक्टली आया हूँ। अगर मुझे फिर से OBS में जाना है तो फिर से मैं Windows D दबा देता हूँ, ठीक है।
Ops 30.2.3 profile untitled C Untitled window. Control.
तो Windows D दबाएंगे तो फिर से वही जाता है, फिर से दबाएंगे तो फिर से डेस्कटॉप पे आता है।
Folder view.
मतलब क्विकली अगर आपको डेस्कटॉप पे आना है तो आप विंडोज़ डी का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट की रहेगा आपका विंडोज़ प्लस ई। जी हाँ दोस्तों, तो विंडोज़ प्लस ई से फाइल एक्सप्लोरर। मोबाइल फ़ोन में देखो, मोबाइल फ़ोन में जैसे <clears throat> ऑडियो, वीडियो, इमेजेस ये मैनेज करने के लिए एक फाइल मैनेजर करके ऑप्शन होता है, तो इसे कंप्यूटर की भाषा में फाइल एक्सप्लोरर कर बोलते हैं। तो फाइल एक्सप्लोर करने का मतलब होता है फाइल को यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ करना, एक्सप्लोर करना, है ना। हम लोग ब्राउज़ करते हैं, जैसे फेसबुक हो गया या यूट्यूब हो गया, हम लोग ब्राउज़ करते हैं, तो वैसे ही वो फाइल को भी ब्राउज़ करना है, यहाँ से वहाँ सेव करना, कुछ एडिट करना, रिनेम करना, ये सारी चीज़ें मतलब एक्सप्लोर इसका मीनिंग। तो एक्सप्लोर करने के लिए विंडोज़ प्लस ई, क्या एक्सप्लोर करना है, फाइल को एक्सप्लोर करना है, तो विंडोज़ प्लस ई दबाना होगा आपको, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट की रहेगा विंडोज़ प्लस एफ। जी हाँ दोस्तों, विंडोज़ एफ से आपका
Feedback hub. Feedback hub window.
Feedback hub open होगा। फीडबैक हब का मतलब होता है कि आपको अगर कंप्यूटर में कोई इश्यू आ रहा है, कोई applications नहीं चल रहा है जो विंडोज़ का है, आपको तो पता ही है कि कंप्यूटर में जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम होती है वो विंडोज़ की होती है, अलग-अलग है लेकिन विंडोज़ का ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं।
Navigating to new feedback.
तो विंडोज़ शॉर्टकट की देख रहे हैं तो हम लोग फीडबैक किसे सेंड करेंगे, विंडोज़ को ही। जी हाँ दोस्तों, कि आपका विंडोज़ का ये नहीं चल रहा है, विंडोज़ का क्रोटाना नहीं चल रहा है, हमें ये इशू आ रहा है, या तो ये एप्लीकेशन आपने लॉन्च किया है लेकिन इसमें थोड़े चेंजेस कीजिए, ये स्क्रीन रीडर के साथ यूज़ नहीं हो रहा है, या तो ये माउस के साथ एक्सेस नहीं हो रहा है, ऐसी बहुत सारी जानकारी जो हमें लगता है वो हम लोग फीडबैक यहाँ दे सकते हैं। तो वो फीडबैक कौन रिसीव करेगा, विंडोज़ के ऑपरेटर्स, जो भी विंडोज़ कंपनी में काम कर रहे हैं, और आपका फीडबैक लेके उस applications में, सॉफ्टवेयर में कुछ ना कुछ चेंजेस करने की कोशिश वो लोग करेंगे, ठीक है। हम्म, उसके बाद
D. Folder view list.
नेक्स्ट की आएगा जी, विंडोज़ प्लस जी। तो जी से क्या होगा, गेम बार। जी हाँ दोस्तों, जो भी गेम खेलना पसंद करते हैं उनके लिए game
Folder view list. List top. DRPC not selected one of.
गेम बार के लिए शॉर्टकट की रहेगा विंडोज़ प्लस जी। अभी मैं ये दबाता हूँ, ये बोला नहीं गेम बार, बोलेगा जस्ट सेकेंड रुको।
Desktop. Start window. Search window. Desktop list.
विंडोज़ प्लस जैसे ही हम लोग जी प्रेस करते हैं आ, तो ये गेम बार ऐसे बोलेगा।
Game bar window. Home grouping. Widget menu.
हाँ देखिए अभी गेम बार आ चुका है।
Desktop list. List top.
तो हम लोग गेम्स को वगैरह मैनेज कर सकते हैं यहाँ से विंडोज़ प्लस जी से, ठीक है।
Desktop list. List top.
तो विंडोज़ जी गेम बार, ये गेम कोई हर एक आ, इंसान गेम नहीं खेलता क्योंकि कंप्यूटर तो स्टडी, आपके प्रोजेक्ट्स और एक्सेट्रा जो भी है उसके लिए होता है, लेकिन होते हैं गेम भी खेलने वाले लोग दुनिया में हैं, ठीक है। तो next H, Windows plus H आएगा। विंडोज़ प्लस एच से आपको वॉइस सर्च मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे मैं प्रेस करता हूँ कुछ आवाज़ आपको सुनाई देगी, देखो ऐसे टुक, जो विजुअली चैलेंज है उनके लिए। तो ये माइक्रोफोन को एक्सेस करने के लिए ऑप्शन आएगा। माइक्रोफोन को आपको एक्सेस देना है एक बार, जैसे कोई आप मोबाइल में वगैरह applications डाउनलोड करते हैं तो उसे माइक्रोफोन लोकेशंस एक्सेस दे देते हैं, तो वैसे ही सेम आपको एक्शंस यहाँ दे, मतलब वो परमिशंस यहाँ देना है, परमिशंस माँगता है, अलाउ कर देना है, तो आपका माइक्रोफोन एक्सेस हो जाएगा उन्हें। और फिर अगर आप कुछ वॉइस से लिखना चाहते हैं, कुछ सर्च करना चाहते हैं तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके हर एक के डीपली वीडियोस आपको मिलेंगे स्क्रीन रीडर के साथ और नॉर्मल पर्सन के लिए, दोनों के लिए, ठीक है। तो चिंता मत कीजिए, बने रहिए हमारे साथ। हम्म, अभी क्या आएगा, विंडोज़ प्लस आई। जी हाँ दोस्तों, Windows Plus आई जैसे आप प्रेस करते हैं ना तो आपको सेटिंग ओपन होगा।
Install that's all. Show start window. Show hidden icons button.
जी हाँ, अगर विंडोज़ प्लस आई ऑन करते हैं तो डायरेक्टली आपका सेटिंग ओपन होगा।
Settings. Settings window. Search box. Find the setting edit.
हाँ, मैंने जैसे ही विंडोज़ आई किया, अगर आपको सेटिंग नहीं मिल रहा है, कहीं पे भी ये हो रहा है, आपको सेटिंग में कुछ इश्यू आ रहा है, तो आप विंडोज़ प्लस आई करके डायरेक्टली सेटिंग को ओपन कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट की रहेगा आपका, मैं फिर से डेस्कटॉप पे आता हूँ।
F. Feedback up. D. Folder view.
उसके बाद Windows plus J, Windows plus J से कुछ शॉर्टकट की नहीं रखा है विंडोज़ ने, पता नहीं ऐसा क्यों उन्होंने डेवलप किया, उन्हें लगा होगा कि विंडोज़ जे से कुछ होना नहीं चाहिए तो उन्होंने नहीं लगाया। के विंडोज़ प्लस के से क्या आएगा, तो विंडोज़ प्लस के से कनेक्ट आएगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे आप आ, ये कर रहे हैं ना विंडोज़ प्लस के, तो क्विक सेटिंग आएगा।
Quick settings window. Quick settings grouping. Cast window. Back button.
क्विक सेटिंग में कनेक्ट, ब्लूटूथ वगैरह आप कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे कास्ट कर सकते हैं। मगर अगर आपको लगता है कि आपका डेस्कटॉप का स्क्रीन जो है वो बड़े पर्दे पे शो होना चाहिए, या तो लाइक ऐसा कुछ अलग-अलग आप करना चाहते हो, जो भी चीज़ें कनेक्ट करना चाहते हो विंडोज़ प्लस के से आएगा, ठीक है। नेक्स्ट की रहेगा विंडोज़ प्लस एल। तो विंडोज़ प्लस एल से आपको लॉक स्क्रीन होगा। अभी मेरा ये चल रहा है रिकॉर्डिंग, इस वजह से मैं लॉक नहीं करना चाहता क्योंकि वो स्टॉप हो जाएगा ना, तो विंडोज़ प्लस एल से लॉक स्क्रीन का ऑप्शन शो होता है।
Desktop list. List top.
अगर आप विंडोज़ प्लस एल करते हैं और कुछ स्पॉटिफाई पे सॉन्ग सुन रहे हैं तो वो लॉक हो जाएगा और बाकी बैकग्राउंड में चलता रहेगा। विंडोज़ प्लस एम से आप डेस्कटॉप पे आ सकते हैं, जो भी विजुअली चैलेंज है वो डेस्कटॉप पे डायरेक्टली। विंडोज़ डी से भी आ सकते हैं, एम से भी आ सकते हैं, लेकिन अगर आप एम से आते हैं तो फिर विंडोज़ एम करेंगे तो जहाँ थे वहीं पे नहीं जा सकते। जैसे कि मैं ओ बी एस पे हूँ और विंडोज़ एम किया तो फिर से विंडोज़ एम किया तो ओ बी एस पे नहीं जाऊँगा, लेकिन मैं ओ बी एस पे हूँ, विंडोज़ डी किया और फिर से विंडोज़ डी किया तो मैं ओ बी एस पे फिर से जाऊँगा, ठीक है। विंडोज़ प्लस एन से आपको नोटिफिकेशंस आएगा,
Windows 2 notifications present. Notifications grouping. Do not disturb toggle button not pressed.
जो भी आपका नोटिफिकेशंस है, जैसे मोबाइल पे आता है ना व्हाट्सएप का वगैरह, वैसे ही तो आपको जो भी नोटिफिकेशंस है वो विंडोज़ प्लस एन से आएगा।
D folder view list.
विंडोज़ प्लस ओ से क्या आता है, तो विंडोज़ प्लस ओ से कुछ भी शॉर्टकट की नहीं रखी है। Windows plus, Windows plus P से आपको प्रोजेक्ट का ऑप्शन आएगा,
Quick settings window. Quick settings grouping. Project window. List. List top. Duplicate. Not extend. List bottom.
ठीक है।
Desktop list.
ये आपको प्रोजेक्ट करने के लिए, मतलब जो प्रोजेक्टर हम लोग कनेक्ट करते हैं ना उसके लिए विंडोज़ प्लस पी। क्यू से क्या आएगा, तो Windows plus Q से जो है वो क्विक सर्च आएगा।
Quick settings window. Quick settings grouping. Q. Q. Desktop list. List.
क्विक सर्च मतलब आप क्विकली कुछ चीज़ों को सर्च कर सकते हैं, जैसे विंडोज़ क्यू करते हैं तो
Search window. Search box edit search.
Giving Tuesday blank.
<clears throat> ये ऑप्शन आ रहा है। आपको जो भी चीज़ें क्विकली सर्च करना है तो वो आप Windows plus Q से कर सकते हैं।
Desktop list. List top. DRPC not selected 1 of 65.
Windows प्लस डब्ल्यू से क्या आएगा, Windows एस वगैरह ये सारा रह गया शायद, P Q R, हाँ Windows प्लस आर से आपको रन डायलॉग बॉक्स मिलेगा।
Start window. Desktop list. List top.
Windows प्लस एस से आपको जो है वो सर्च विंडो आएगा, आर से run dialog box, Windows plus S से सर्च आएगा, Windows प्लस टी से टास्क बार आएगा।
Search window. Search box edit search. Giving to Desktop list. Copilot button. Copilot pinned.
तो टास्क बार जो है वो इंपॉर्टेंट होता है, जो स्क्रीन रीडर है आपकी जो भी चीज़ें बैकग्राउंड में चल रही है वो टास्क बार पे आपको
File Ex- Microsoft Microsoft Outlook YouTube. Dot Ops Studio Feedback Hub Settings dash one running.
शो होगा। तो Windows प्लस टी से जो है वो टास्क बार का शॉर्टकट की है, ठीक है। Windows प्लस यू से जो है वो सेटिंग्स ओपन हो रहा है।
Settings. Settings window. Search box. Find the setting edit blank.
तो Windows प्लस यू से एक्सेसिबिलिटी का सेटिंग आपको ओपन होगा।
List top. Search box. Find.
Windows प्लस यू से एक्सेसिबिलिटी सेटिंग ओपन हो जाएगा, जो भी एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन होते हैं वो, ठीक है।
Taskbar.
Windows प्लस वी से जो है वो
Windows input clipboard history selected 6 of 6. Taskbar.
क्लिपबोर्ड, जो भी चीज़ें आपको आप क्विकली कॉपी करते हैं, जैसे कि देखो अगर आपने व्हाट्सएप का मैसेज आया है और आपने उसे कॉपी किया तो वो कहीं ना कहीं पे रहेगा, उसका रोम जो है वो बना के रहेगा कहीं ना कहीं पे वर्चुअली, तो वो क्लिपबोर्ड, तो क्लिपबोर्ड में आपका जो भी रिसेंटली चीज़ें आपने कॉपी की है वो क्लिपबोर्ड में रहेंगी, वहाँ से आप रीड कर सकते हैं, वहाँ से पेस्ट वगैरह एक्शन कर सकते हैं Windows प्लस वी से, ठीक है। Windows प्लस डब्ल्यू वी और अभी क्या Windows प्लस एक्स से आप कॉन्टेक्स्ट मेन्यू को ओपन कर सकते हैं।
Pop-up window. Menu. Installed apps alt.
Windows प्लस एक्स से कॉन्टेक्ट मेन्यू ओपन होता है, उसमें बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे
Power option. Event viewer. System alt. Device management. Network connect. Disk management alt. K7 of 17.
तो इसे कॉन्टेक्स्ट मेन्यू ऐसे बोलते हैं, तो कॉन्टेक्स्ट मेन्यू का शॉर्टकट की Windows प्लस एक्स रहेगा, ठीक है।
Settings dash one running window.
Windows प्लस जेड से कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। और Windows प्लस इक्वल से आपको मैग्नीफायर ऑन होगा।
Magnifier on. Magnifier dash one running window.
Windows प्लस डैश जो है इक्वल के लेफ्ट वाला, उससे आ, आप मैग्नीफायर को कम कर सकते हैं, ठीक है।
100%. 100%. 100%. Desktop. Dash. Whoa, my close closes the window. Mac task desktop.
तो ऐसे बहुत सारे shortcut keys है। Windows प्लस डॉट जो होता है फुल स्टॉप, या तो हाँ Windows प्लस फुल स्टॉप से इमोजी वगैरह आएगा, जैसे कि थम्स अप वो और रहता है ना थम्स अप थम्स डाउन, जो भी सिंबल है वो Windows प्लस डॉट जो फुल स्टॉप होता है उससे आएगा।
Windows input emoji thumbs up one taskbar.
ऐसे बहुत सारे shortcut keys हमारे पास अवेलेबल है। अगर आप ऐसे ही कुछ इंटरेस्टेड वीडियो चाहते हैं तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, बने रहिए हमारे साथ। चलिए फिर मिलते हैं नए एक वीडियो में नए एक टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।
List feedback hub. Feedback hub with desktop list ops 30.2 point for stop stop start virtual camera. Stop recording.